हेलो गाइज, आज इस वीडियो में जानेंगे विराम और गति। एकदम आसान भाषा में समझाऊंगा, वीडियो को ध्यान से देखिए। विराम इंग्लिश में कहते हैं रेस्ट। विराम शब्द से ही पता चल रहा है कि आराम, यानी कोई भी चीज रुका हुआ होगा तो आप कहिएगा विराम, ठीक है। यहाँ पर देखिए, जब किसी वस्तु का स्थान समय के साथ नहीं बदलता है तो उस वस्तु को विराम की स्थिति में कहते हैं, यानी विराम कहते हैं। कहने का मतलब यह है कि समय तो चलते रहता है, समय कभी रुकता नहीं है, और चलती हुई गाड़ी अगर रुक जाए तो अगर रुक जाए तो आराम कर रहा है, तो आराम अगर कोई चीज़ कर रहा है तो आप उसे कह दीजिएगा विराम, ठीक है। अब देखिए, अब घर हमारा है, घर हमारा एक ही जगह पर रुका हुआ रहता है, एक जगह से दूसरे जगह जाता ही नहीं है। समय जाते रहता है, समय मतलब चलते रहता है, लेकिन घर एक ही जगह ही पर रहता है, तो घर भी हमारा क्या है, आराम कर रहा है, तो घर हो गया विराम का उदाहरण, ठीक है। अब पेड़ भी हो गया, पेड़ एक ही जगह पर रहता है, पेड़ भी नहीं बदलता है जगह, तो ये भी क्या है, विराम का उदाहरण। अब जैसे सोना, हम लोग सोए हुए रहते हैं तो आराम कर रहे हैं, तो आराम कर रहे हैं तो समझिए वो विराम है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर गति, इंग्लिश में कहते हैं हम लोग मोशन। तो जब किसी वस्तु का स्थान समय के साथ बदलता है तो गति कहते हैं। यहाँ पर आसान भाषा में समझिए आप क्या कह रहा है कि गाड़ी का चलना। अब गाड़ी तो एक जगह से दूसरे जगह जाते रहता है, समय चलता रहता है और गाड़ी भी चलता रहता है, तो गाड़ी एक जगह से दूसरे जगह गया तो यानी समय के साथ वो जगह भी चेंज कर दिया, तो जगह भी चेंज कर दिया तो वो क्या हो गया, गति हो गया। अगर एक ही जगह पर है तो आप कहिएगा विराम, और जगह चेंज करते रहता है। जैसे में आप पतंग ले लीजिए, पतंग है जो एक जगह से दूसरे जगह जाते रहता है, तो ये भी क्या है, गति का उदाहरण है। अब घड़ी का सुई ले लीजिए, वो भी चलते रहता है, तो एक जगह से दूसरे जगह अगर समय के साथ अगर जगह बदलता रहता है तो गति कहिएगा, और एक ही जगह पर रुका हुआ है तो विराम कहिएगा। I hope आप इसे आसान भाषा में समझ गए होंगे। चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।